Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं BA first year English literature के कुछ लिटरेरी टर्म्स। कुछ के बारे में हमने डिस्कस कर लिया था बट कुछ रह गए थे, तो आज हम इस वीडियो में उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप BA first year English literature paper first के बारे में कुछ भी पढ़ना चाहते हो तो आप Nyi Shuruwat जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पर प्लेलिस्ट जो आता है पॉइंट, उस पर क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पर अगर आप सर्च करोगे तो BA first year English literature paper first के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई गई है, जिसमें आपको जो पेपर फर्स्ट में जितने भी टॉपिक्स हैं वो सभी करवाए गए हैं और वहाँ पर जो स्टैंजा है वो किस तरीके से एक्सप्लेन करते हैं वो सारा जो मैटर है वहाँ पर करवाया गया है, आप उसे देख सकते हो। सो, वहाँ पर ही आपको लिटरेरी टर्म्स की जो वीडियो है वो भी एक मिल जाएगी एंड जो कुछ रह गए थे उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपका जो ये लिटरेरी टर्म से रिलेटेड क्वेश्चन है, एक तो सेक्शन ए जो है वहाँ पर टू टू मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन आपका लिटरेरी टर्म में से पूछा जाता है। तो उसके लिए आपको बेसिकली दो से तीन लाइंस का आंसर तैयार करना होता है। इसके अलावा भी क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन अगर आपने फोर्थ तक यूनिट यानी कि अगर आपने स्टार्टिंग की चार यूनिट्स अच्छे तरीके से पढ़ रखी है तब आपको फिफ्थ यूनिट पर ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नहीं भी आती है तो भी कोई बात नहीं, ठीक है। बस ये है कि जो लिटरेरी टर्म्स में से सेक्शन ए में दो नंबर का क्वेश्चन आता है वो आप अच्छे तरीके से तैयार कर लो। सो, उसी के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। सबसे पहला जो लिटरेरी टर्म है उसका नाम है Sonnet. Sonnet क्या होता है तो ये मैं पहले आपको बता देती हूँ। ये एक lyric पोइम होती है जिसमें फोर्टीन लाइंस होती हैं, चौदह लाइनों की एक पोइम होती है और इसकी जो स्टार्टिंग है वो इटालियन यानी कि इटली से हुई थी। बस आपके लिए इतना ही इम्पोर्टेंट है। The sonnet is a fourteen lines poem, कि ये जो पोइम है ये एक पोइम होती है जो कि चौदह लाइन्स की होती है। It is written in iambic pentameter, और ये जो पोइम है ये आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है। The name sonnet is taken from Italian, यानी कि ये जो वर्ड है Sonnet ये कहाँ से लिया गया है, इटालियन के वर्ड जिसका नाम है सोनेटो से लिया गया है। Which means, जिसका मतलब होता है और लिटिल सॉन्ग और साउंड, जिसका मीनिंग क्या होता है, एक यानी कि छोटा, छोटे रूप में एक कोई साउंड या फिर सॉन्ग। इसके बाद नेक्स्ट है Elegy. Elegy क्या होता है, यानी कि एक पोइम होती है जिसमें हम किसी एक ऐसे पर्सन के लिए पोइम लिखते हैं जिसकी डेथ हो गई हो, तो उस पर्सन के दुख में उसकी याद में जो पोइम लिखी जाती है उसे Elegy कहते हैं। Elegy which taken from Greek word, ये जो वर्ड है Elegy ये ग्रीक वर्ड एलिगोस से लिया गया है। मीनिंग क्या होता है इसका, सॉन्ग ऑफ मॉर्निंग, यानी कि ये एक सॉन्ग है किसी के दुख के में गाया जाता है।
Elegy refer to a song or poem lament lamenting one who is dead. ये एक प्रकार का सॉन्ग या एक पोइम होती है जिसमें हम लैमेंटिंग का मीन्स होता है दुख प्रकट करना, यानी कि एक ऐसी पोइम जिसमें हम दुख प्रकट करते हैं उस पर्सन के लिए हु इज़ डेड, जिसकी अब डेथ हो चुकी है। इसके बाद अगला है lyric. Lyric क्या होता है? Lyric is a poem in which the poet expressing direct usually intense intense personal emotion specially in a manner suggestive a song. Lyric क्या होता है कि जब ये गाया जाता है या फिर जब ये लिखा जाता है तो ये एक पोइम के रूप में लिखा जाता है और इस तरीके से लगता है जैसे कि ये एक सॉन्ग है। और इसमें जो पोइट है वो अपने जो इमोशंस होते हैं, खुद के पर्सनल जो इमोशंस होते हैं उन्हें एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। इसके बाद है onamatopoeia. onamatopoeia में क्या होता है कि जैसे कोई पोइम है उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स का यूज़ किया जाता है जिससे हमें पता चल जाता है कि ये वर्ड किसके बारे में सजेस्ट कर रहे हैं। जैसे कि अगर बज़ का साउंड आता है तो हमें पता है कि ये बी मधुमक्खी के लिए यूज़ किया जाता है। और इसी तरीके से अगर टिंग टोंग का साउंड आता है, जैसे पोइम में कोई वर्ड लिख दिया टिंग टोंग, तो इससे हमें क्या पता चलेगा कि बेल को बजाया गया है। तो वो जो वर्ड है उसको समझाने के लिए उसका जो साउंड होता है उसका यूज़ किया जाता है, उसे ही onamatopoeia कहते हैं। This literary term containing sound similar to the noise they describe, यानी कि इसमें क्या है कि साउंड का यूज़ किया जाता है, एक ऐसा वर्ड का यूज़ किया जाता है जो एक साउंड बताता है उस चीज़ का, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने बताया कि बेल का साउंड क्या होता है, टिंग टोंग, तो अब हम वहाँ पर बेल की जगह क्या लिख देंगे, टिंग टोंग। इस तरीके से पोइम में अगर कुछ यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि बज, हिज, हिज वर्ड है जो वो स्नेक के लिए यूज़ होता है, इस तरीके से। इसके बाद आगे लिखा है द यूज़ ऑफ वर्ड, यानी कि एक ऐसा वर्ड यूज़ किया जाता है हुज साउंड, जिसका साउंड सजेस्ट करता है कि उसका क्या मीनिंग है। टिंग टोंग से पता क्या चला, बेल बजी, है ना, तो इस तरीके से। इसके बाद अगला जो पॉइंट है उसका नाम है rhyme. Rhyme क्या होती है? A short piece of writing in which word at the end of the each line sound the same as the word. यानी कि rhyme में मान लो जैसे एक पोइम है, उसका जो फर्स्ट स्टैंजा है उसमें टोटल चार लाइन्स हैं, तो ये जो चार लाइन्स हैं उसके जो लास्ट वाला वर्ड होता है वो क्या है, जब सेम सेम साउंड दे, जैसे कि side, hide, bat, cat, hat, तो देखो लास्ट वाला जो साउंड है वो सेम आ रहा है, ठीक है। पोइम की जो लाइन होती है, एक लाइन का लास्ट वाला वर्ड और दूसरी लाइन का जो लास्ट वाला वर्ड है या तीसरी लाइन का जब लास्ट वाला वर्ड मैच होते हों तो उसे rhyme कहते हैं।
A short piece of writing in which word at the end of each line sound the same as the word at the end of the line before it. इसका मीनिंग क्या है कि एक लाइन का जो लास्ट का साउंड है वो बाकी की लाइन के लास्ट वाले साउंड से अगर मैच हो जाता है तो उसे rhyme स्कीम कहते हैं, जैसे कि ए बी ए बी। तो ये चीज़ तो आपने बेसिकली अगर पोइम्स पढ़ रखी हैं तो आपको पता चल गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट है rthythm. Rthythm क्या होता है? जैसे कि जब हम बोलते हैं तो ऐसा नहीं है कि हमारा जो बोलने का तरीका है, ये जो हमारी साउंड है वो हर टाइम सेम होती है। कभी तो क्या होता है कि हमारा जो साउंड है वो हाई हो जाता है, ठीक है। कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसमें हम बहुत ज़ोर से बोलते हैं और कभी-कभी हम स्लो हो जाते हैं, यानी कि हमारा जो साउंड है कभी स्लो हो जाता है और कभी हाई हो जाता है, तो इसे ही rthythm कहते हैं। जैसे कि मान लो आप सीरियल्स वगैरह देखते होगे तो उसमें पहले नॉर्मल बात हो रही होती है, ठीक है, उसके बाद कोई ऐसी बात कह दी जाती है तो वो होता है ना क्या क्या क्या, और वो जो क्या वर्ड होता है एक तो उसको तीन बार बोलेंगे, ऊपर से इतनी ज़ोर से बोलते हैं, जबकि बाकी जो बात होती है वो धीरे ही बोलते हैं, ठीक है, उसका साउंड धीरे होता है, लेकिन वो जो क्या वाला होता है उसमें कुछ ज़्यादा ही ऊपर कर देते हैं। तो ये जो चीज़ होती है इसे ही rthythm कहते हैं। A flow of rising and falling sound in a language that is produced in words by a regular repeating of stress and unstressed syllable. Main चीज़ क्या है कि राइजिंग और फॉलिंग द साउंड, यानी कि कोई पोइम लिखी गई है उसमें जो लैंग्वेज है उसमें राइज किया गया है कुछ साउंड को और कहीं पर उसको कम किया गया है, तो उसे ही क्या कहते हैं, rthythm. इसके बाद है ode. ode क्या होता है? A poem that is written for a special occasion, यानी कि ode क्या है, एक ऐसी पोइम होती है जो कि किसी एक स्पेशल ओकेजन पर लिखी जाती है और that speak to a particular person और थिंग, और इसमें जो पोइट होते हैं वो किसी एक स्पेशल पर्सन के लिए या किसी स्पेशल थिंग के बारे में बताते हैं। जैसे कि ode टू ब्यूटी हो गया, ode टू नाइटिंगेल जो कि जॉन कीट्स के द्वारा लिखी गई है। इसके बाद नेक्स्ट है tragicomedy. tragicomedy क्या होता है? देखो ये दो वर्ड से मिला हुआ है, एक तो हो गया ट्रेजिडी और एक हो गया कॉमेडी। ट्रेजिडी का क्या मीन्स होता है? एक ऐसा ड्रामा जिसमें कोई दुख भरी घटना हो, और कॉमेडी क्या होगी? एक ऐसा ड्रामा जिसमें बहुत सारे यानी कि हंसी की बातें हों। जब tragicomedy हो गया तो इसका मीनिंग क्या हो गया कि जहाँ पर दोनों का मिक्सचर हो। ट्रेजिक जो होता है इसका एंड हमेशा दुख में होगा और कॉमेडी का जो एंड होता है वो लगभग हैप्पी में होता है। तो यहाँ पर ये दोनों का क्या हो गया, एक मिश्रण हो जाता है, एक मिक्सचर हो जाता है। A play that blends element of both tragedy and comedy is known as tragicomedy, यानी कि जिसमें ट्रेजिडी भी हो और कॉमेडी भी हो, जब दोनों ही एलिमेंट हो तब उसे क्या कह देते हैं, tragicomedy. The remarkable things about tragicomedy is that it can make you laugh and cry, यानी कि जो tragicomedy होती है इसमें क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे इवेंट्स आते हैं जहाँ पर या तो हमें कभी कभी बहुत ज़्यादा हंसी आती है और कुछ ऐसे आ जाते हैं इवेंट्स या आ, कोई घटना जिसमें हमें बहुत ज़्यादा दुख होता है, हम इमोशनल हो जाते हैं। तो इस तरीके से आपके जितने भी लिटरेरी टर्म्स थे वो सभी मैंने करवा दिए हैं। होपफुली आपको कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत ही सही हेल्प ज़रूर हुई होगी। और अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो, तो आप Nyi Shuruwat टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर अपने जो भी डाउट्स वगैरह हैं उन्हें पूछ सकते हो। So thank you friends for watching my video. Thank you.